गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम फिजिक्स की यूनिट वन का प्रथम अध्याय आवेश एवं विद्युत क्षेत्र को स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो इसके लिए हम सबसे पहले कुछ परिभाषाओं का अध्ययन करेंगे। जैसे विद्युत, जैसे चैप्टर का नाम है आवेश एवं विद्युत क्षेत्र। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि विद्युत क्या होती है। तो हम इसकी परिभाषा से इसको समझेंगे कि विद्युत वह ऊर्जा जिसके कारण कोई वस्तु हल्की फुल्की वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करने लगती है, उसको हम विद्युत कहते हैं। अपन इसकी परिभाषा को देखते हैं विथ नोट्स। विद्युत किसे कहते हैं? वह ऊर्जा जिसके कारण कोई वस्तु हल्की फुल्की वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करने लगती है, विद्युत कहलाती है। एवं जिस वस्तु में यह ऊर्जा होती है ना, उसे हम आवेदित वस्तु या विद्युतमय वस्तु भी कहते हैं। तो आपको ये विद्युत की जो परिभाषा क्लियर हुई होगी। तो हम इसके बारे में आगे चलते हैं तो हम समझते हैं आवेश क्या होता है। आवेश के बारे में हम पढ़ेंगे क्योंकि जो चैप्टर का नाम होता है ना, हमें सबसे पहले उसकी जानकारी होना चाहिए, उसके बाद ही हम चैप्टर को अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। तो हम समझते हैं आवेश क्या होता है, इसके प्रकार क्या होते हैं, इसको कैसे समझा जाता है और इसके गुण क्या होते हैं। सबसे पहले हम इसको पढ़ेंगे। तो आवेश को पढ़ते हैं तो किसी वस्तु का आंतरिक या निज गुण या जिसके कारण वह हल्की फुल्की जो वस्तुएँ होती है ना, उनको अपनी ओर आकर्षित करने लगती है, उसे हम आवेश कहते हैं। और इसको क्यू से दर्शाया जाता है। मतलब आवेश एक टाइप से वो है कि वस्तु का आंतरिक गुण होता है और इसमें वह जो वस्तु रहती है वो हल्की फुल्की वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करने लगती है। इसे हम क्यू से दर्शाते हैं। इसको कैपिटल क्यू से भी दर्शाया जा सकता है, स्मॉल क्यू से भी दर्शाया जा सकता है। कोई बाध्यता नहीं है कि उसको किसी के स्मॉल क्यू से दर्शाया जाए या कैपिटल से। तो अब हम इसके प्रकार के बारे में अब पढ़ते हैं। आवेश जो होता है ना, वह दो प्रकार का होता है, एक धनावेश और दूसरा ऋणावेश।